और वो पानी की समस्या जो उसने की है वो उसी की चलती है, कोई उसके सामने बोल भी नहीं सकता है, कोई आवाज़ नहीं उठा सकता है।
वो हम्म।
और हम तो किसान लोग हैं, वो बड़े बड़े आदमी है, वो BJP सरकार कहती है ना, वहाँ रास्ता हो गया, वहाँ रोड हो गया, कहीं भी कुछ नहीं है। तुम आके देखो, हम तुम्हें मीडिया को बताएंगे। बारह बारह सौ रुपये पूरा पूरा बारह सौ रुपये।
पूरा बारह सौ रुपये भाई साहब दिल्ली से ही महंगा है यहाँ पे।
छोटा आदमी हाँ, कैसे छोटा आदमी भरा सकता है?
हाँ।
छोटा आदमी बारह सौ रुपये का गैस कैसे भरा? वो फिर से लकड़ा लक, चूल्हे पे आ गया।
दोबारा लकड़ी के चूल्हे पे आ गए। हाँ।
ये तो बड़ी बड़ी बातें ही है।
नमस्कार, आज हमारा जामनगर में आखिरी दिन है और आखिरी दिन में हमने सोचा कि पहले कुछ जाते जाते मुद्दों की बात कर ली जाए कि लोकल मुद्दे क्या हैं, क्योंकि गुजरात की राजनीति में बहुत ज़्यादा राष्ट्रीय स्तर पर खेला जा रहा है और आ, केंद्र के बहुत सारे नेता गुजरात में कैंपेन कर रहे हैं, YOGI आदित्यनाथ कैंपेन कर रहे हैं, खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र modi कैंपेन कर रहे हैं, AMMITSHAH हैं, बहुत सारे नेता हैं, लेकिन गुजरातियों की बात नहीं हो रही है उसमें। उसमें बात पूरे देश की होगी लेकिन गुजरातियों की नहीं हो रही है कि सर लोकल मुद्दों की बात नहीं हो रही है, ऐसा लग रहा है आपको?
सौ टका हंड्रेड परसेंट नहीं हो रही।
हाँ।
गुजरात में तो परिवर्तन होने वाला ही है, हंड्रेड परसेंट होगा, होगा ही होगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
क्योंकि गुजरात में पिछले सत्ताईस साल से भाजपा का राज चल रहा है, लेकिन खेडूत जो किसान किसान लोग हैं वो बहुत परेशान है।
हम्म। किसान। हम्म।
बाकी कही हो साहब, बहुत
किसानों की ज्यादा समस्या है यहाँ पे। क्या क्या समस्या है किसानों की? किस खाद की तो मैंने सुनी है यहाँ पे।
नहीं तो अब हम बोले तो पिछले तीन साल से वो कह रहे हैं हम दस तल दस घंटे तक बिजली देंगे, वो नहीं हुआ,
हाँ। हाँ। दस घंटा ही बिजली नहीं आती है यहाँ पे।
नहीं आती है। आठ घंटा न वो कहता है पूरा आठ घंटा भी नहीं आती है।
हाँ।
और वो पानी की समस्या जो उसने की है वो ठीक है, की है, की है, हमें हम मानते हैं।
हाँ। पानी की समस्या ठीक है।
हाँ, पानी की समस्या है वो कहते हैं, लेकिन पूरा मिलता नहीं है।
अच्छा। हाँ।
वो उसी की चलती है, कोई उसके सामने बोल भी नहीं सकता है, कोई आवाज़ नहीं उठा सकता है।
हम्म।
और हम तो किसान लोग हैं, वो बड़े बड़े आदमी है जो उसकी लेज का वो भी नहीं बोल सकते,
हाँ। बड़े लोग ही modi के सामने नहीं बोल पा रहे हैं।
नहीं नहीं बोल सकता तो किसान क्या करे? जो किसान कुछ मुद्दा उठाए तो किसान को दबाया जाता है, ऐसे वैसे करके पुलिस बुला के कोई मुद्दा वो बोलने ही नहीं देता।
अच्छा। हाँ। हाँ। पुलिस भी बुलाते हैं ये।
हाँ हाँ, मारपीट करके घसीट देते हैं।
अच्छा।
हाँ, वो BJP की सरकार
ये BJP वाले।
तो वोट modi जी के नाम पे पड़ेगा कि लोकल जो प्रत्याशी है उसके नाम पे पड़ेगा?
बस सिर्फ ने सिर्फ modi के नाम सिंबल पर ही मिलता है।
हाँ।
यहाँ पर सिंबल के नाम पे modi ने कौन, हमें को पता ही नहीं चलता कि क्या जादू कर दिया है। यहाँ पर तुम देखो जो वो यहाँ पर जो उम्मीदवार भेजता है, जो खड़ा रहता है BJP के नाम पे, वो जीत जाता है BJP के नाम पे।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ।
बस हम ये सिंबल के नाम पे, बस modi के नाम पे, बस उसके
modi के नाम पे जीत जाता है। हाँ। हम्म। दिल्ली में दिल्ली में तो बहुत बताते हैं कि आ, modi बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं मीडिया बहुत बताता है। तो गुजरात में काम नहीं हुआ है गुजरात गुजरात के ही हैं वो गुजरात के बेटे हैं वो।
वो तो ठीक है, गुजरात के बेटे हैं, गुजरात के ही है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा वो अपनी ही करनी करता है।
हाँ। हाँ। हम्म। अपने मतलब का काम करेंगे।
वो अपने मतलब से। वो अभी अभी दो दिन पहले AMMITSHAH ने बोल दिया,
हाँ।
गुजरात में भाजपा की सरकार नहीं आएगी तो केंद्र सरकार एक भी रुपया नहीं देगा।
हाँ।
ये तो क्या हुई, गुंडागर्दी हुई ना।
हम्म।
ऐसी थोड़ी चलती है, ऐसे कहने से जनता मत दे, वोट दे देगी।
हाँ। हम्म। गुंडागर्दी पे चल रही है सरकार बस।
बस चौकस हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट।
हंड्रेड परसेंट गुंडागर्दी। अच्छा सिर्फ़ यही को और सम, यही समस्या है या और भी कोई समस्या है यहाँ पे?
वो उसको बोल।
बताइए ना। हिंदी की समस्या गुजराती में बोलिए। गुजराती में बोलिए मुझे गुजराती समझ में आती है। हैं? और क्या क्या समस्या है कि एक तो किसान को बिजली की समस्या होगी पानी की हो गई। और क्या क्या है? लोकल में क्या समस्या है गाँव में?
ठीक तरह से रास्ता भी नहीं है, सड़क नहीं है।
सड़क नहीं है।
जामनगर जिला का जोड़िया तालुका तहसील जोड़िया, जो लतीपर से पीठड़ जो रोड है, वो एक बात नहीं है, सभी सभी रास्तों की यही प्रॉब्लम है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तुम आओ देखो, वो modi साहब बड़ी बड़ी बातें करता है ना, वो BJP सरकार कहती है ना, वहाँ रास्ता हो गया, वहाँ रोड हो गया, कहीं भी कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तुम आके देखो, हम तुम्हें मीडिया को बताएंगे कि वहाँ क्या है।
शहर में शहर में तो काफ़ी लोग बोलते हैं कि पूरे देश का नाम हो रहा है इसलिए हम वोट देंगे modi जी को।
वो शहर वाले को क, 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 कुछ अच्छा करता होगा।
हाँ। गाँव वालों कुछ नहीं है।
शहर में भी बहुत ही लोग परेशान है। वो बड़े बड़े लोगों को ठीक तरह से काम करता है, बाकी छोटे लोग को तुम देखो
हम्म। लेकिन Adani Ambani भी तो आप ही के राज्य के हैं अगर आपके परिवार को कोई करोड़पति बन जाएगा आप तो खुश हो गए ना।
नहीं। वो Adani भी Ambani भी बैठ गए modi के सामने, वो सब बैठ गए।
वो भी नहीं बोलते हैं।
नहीं, कुछ कुछ भी कोई लोग भी उसके सामने
ऐसा क्या है modi के अंदर कि भैया Adani Ambani भी नहीं बोल पा रहे उनके आगे?
नहीं। वो तो आप जाने, पूरी मीडिया जानती है क्या चल रहा है।
हाँ।
हाँ हाँ
वो तो ठीक है ना कि वो modi जानता होगा कि कोई भी उसके सामने बोले उसको बिठा दो, वरना जेल में गला दो।
हाँ हाँ। अच्छा, जो भी बोलेगा जेल में गला देंगे।
बस हाँ है ना, उसके सामने ज्यादा ऊंची आवाज से कोई बात नहीं कर सकता।
हाँ। तानाशाह बता रहे हो मैं।
तानाशाही पूरे पूरी हंड्रेड परसेंट तानाशाही।
देखिए ये गुजरात के मुद्दे हैं ये।
ये ये गुजरात में तुमने तीन चार महीने पहले की बात है, कच्छ के वो बंदर है मुंद्रा, वो मुंद्रा पोर्ट पर कितना ड्रग्स निकला, यहाँ से ही आते हैं ना।
हाँ। हाँ जी। हाँ। बंदरगाह है, हाँ, मुंद्रा पोर्ट है। हम्म।
जब Adani उसको डील कर रहा होता तो ही जाता होगा ना, Adani पोर्ट पे जाए ना, Adani पोर्ट
हाँ। हाँ। पोर्ट पे तो कोई भेज सकता है ना।
ऐसे कैसे बेच सकता है? एक छोटा आदमी तीन चार बोतल नहीं बेच सकता सकता तो इतना ड्रग्स कैसे बेच सकता है?
हाँ। हम्म। तीन हजार, तीन हजार करोड़ समथिंग की ड्रग्स अभी तक मिली है।
तीन हजार करोड़ हाँ ड्रग्स हाँ, अभी मिली।
आ, पुख्ता डेटा नहीं है, लेकिन आ, अमूमन बताया जाता है कि तीन हजार करोड़ के आसपास की ड्रग अब तक मिल चुकी है। हाँ।
हाँ हाँ पिछले सत्ताईस साल से भाजपा आई, BJP, modi जब से आया
हाँ। हाँ। कुछ तो कर दिया होगा सत्ताईस साल में, कुछ तो कर दिया होगा।
बहुत बहुत कुछ कर दिया, बहुत ज्यादा।
क्या? हाँ।
हमारे किसानों को जो खेती का बीमा होता है ना, बीमा बीमा कंपनी बीमा देती है, लेकिन सत्ताईस साल से बंद हो गया।
हाँ। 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 हाँ।
आज से बहुत साल पहले मैं बहुत छोटा था, वीपी सिंह का राज था, उसने डेढ़ सौ टका बीमा दिया था पूरे देश में, डेढ़ सौ डेढ़ सौ परसेंट बीमा और दस हजार की माफी
हम्म। डेढ़ सौ परसेंट। हाँ। अच्छा जी।
वीपी सिंह ने उस समय में किया था।
हाँ।
और अभी तो नहीं, कुछ भी नहीं, एक टका भी नहीं देता।
और AAJTAK कुछ नहीं हुआ। हाँ। वो तो किसानों की आय दुगनी की बात कर रहे हैं, कमाई हमने दुगनी कर दी है।
कमाई दुगनी कर दी है। और भी तुमने तुम्हें अभी बताई ने तो हमारे वहाँ जो बिजली आती है उसकी बढ़ाई बन गई, बड़ी हो गई।
हम्म। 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 हाँ। बिल कितना आता है बिजली का?
हमारे बिजली बिजली का ऐसे समझो दस बीघा बीस बीघा तीन से चार हजार रुपया होता है।
अच्छा।
उसके बाद गैस, पेट्रोल, डीजल, डीजल किसानों को ट्रैक्टर में तो डालने बहुत ही महंगा पड़ता है।
हाँ। हम्म। ट्रैक्टर में डीजल डलेगा। हम्म।
और हमारे यहाँ
तो कुछ बच पाता है साल भर में कि नहीं?
modi साहब ने हमारे को मुफ्त में गैस बाटला दिया था, गैस गैस मुफ्त में।
हाँ हाँ, मुफ्त में मिला था,
उसके बाद बस वो बाटला दिया था ना, वो ही बाटला है।
वही रखा हुआ है, वापस भरवाया क्यों नहीं?
कहाँ से भरा है? क्यों कि, कितना रुपए हो गया?
बताइए कितना था यहाँ पे?
बारह बारह सौ रुपये पूरा पूरा बारह सौ रुपये।
पूरा बारह सौ रुपये। भाई साहब दिल्ली से ही महंगा है यहाँ पे।
छोटा आदमी हाँ कैसे छोटा आदमी भरा सकता है?
हाँ,
छोटा आदमी बारह सौ रुपये का गैस कैसे भरा? वो फिर से लकड़ा लकड़ा चूल्हे पे आ गया।
दोबारा लकड़ी के चूल्हे पे आ गए। हाँ,
ये तो बड़ी बड़ी बातें ही है,
हम्म,
पूरी पूरी बड़ी बातें ही है, नहीं करने को कुछ नहीं है।
करने को कुछ नहीं है। देखिए यही है स्थिति गुजरात की, क्योंकि हमने एक गांव में आपको दिखाया था, वो सारी समस्या उस गांव में थी जो भाई साहब बता रहे हैं। आ, गैस का सिलेंडर था, लेकिन आ, लोग अब भी गैस के उस पर लकड़ी के चूल्हे पे काम काम कर रहे हैं, आप खाना बना रहे हैं। और क्योंकि गैस सिलेंडर ग्यारह सौ रुपये बारह सौ रुपये का हो गया है, इतना महंगा है कि रीफिल नहीं करवा पा रहे हैं। और ये उज्ज्वला योजना का जब ऑडिट हुआ था, ये बताया गया था कि रीफिल बहुत बहुत कम हो रहे हैं, बहुत कम रीफिल हुए हैं क्योंकि महंगा बहुत ज़्यादा है। पानी की समस्या है, बिजली की समस्या है। अगर आप अपने ही राज्य में बिजली तक नहीं पहुंचा पा रहे तो आप क्या काम कर रहे हैं? इस बातचीत के बारे में आपके विचार क्या हैं, कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। कैमरे के पीछे मेरे साथी ASHISH के साथ जामनगर से DHARAN की रिपोर्ट। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।